हेलो दोस्तों, welcome to result Guru channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम रोज़ 11 बजे यहाँ लाइव होते हैं Biology के लिए। तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। और आप सभी लोग ये भी जानते हैं कि हम UP TGT की रिवीजन कर रहे हैं। रिवीजन में हम एनिमल किंगडम के बारे में पढ़ रहे हैं। वैसे तो हम एनिमल किंगडम डिटेल में पढ़ चुके हैं, लेकिन बच्चों की डिमांड थी कि मैम एनिमल किंगडम हमें एक एक फाइलम अच्छे से पढ़ा दे ताकि हम फाइलम के बाद उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट कर सकें। तो हम यहाँ पे वही स्ट्रैटेजी लेके आए हैं, एक एक फाइलम को डिटेल में पढ़ रहे हैं विद एमसीक्यूज। ठीक है, तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन करें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। Yes, good morning, good morning Banke Bihari, very good morning बेटा। जल्दी जल्दी सेशन को ज्वाइन कर लें। और जिस जिस बच्चे ने अभी तक मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किया वो इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर ले। चलो तो शुरू कर लेते हैं। Good morning, good morning Sarthak Rastogi, good morning बेटा। Neerja good morning, Shivangi good morning, very good morning to all of you. चलो आज हमने जिस टॉपिक के बारे में बात करनी है वो है Platyhelminthes. तो सबसे पहले जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम पहले थोड़ी सी उसकी डिटेलिंग कर लेते हैं कि क्या है ये Platyhelminthes, फिर हम क्वेश्चन पे आएंगे। अगर आपने आज की क्लास Platyhelminthes पे डिटेल में पढ़ ली तो आपसे Platyhelminthes का कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। Good morning Zoya, good morning. अभी तक आपको पोरीफेरा, नाइडेरियंस बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा किसी को भी, होपफुली। ठीक है, चलो अब बात कर लेते हैं Platyhelminthes की। प्लेटी मतलब होता है फ्लैट, क्या होता है? फ्लैट, बिल्कुल चपटे। और हेलमिन्थ्स मतलब होता है वॉर्म्स, कृमि। जो बिल्कुल चपटे कृमि होते हैं उनको Platyhelminthes बोलते हैं। इसको सबसे पहले, इस वर्ड को Platyhelminthes को सबसे पहले जिसने टर्म दिया था उस साइंटिस्ट का नाम है जेगे, जेगेनबर्ग। ठीक है, उस साइंटिस्ट का नाम है जेगेनबर्ग। 1899 एडी में इन्होंने क्या दिया था, इस टर्म को सबसे पहले यूज किया था। यस, अगर हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, चलो सीधे हम किस पे आ जाते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा हम शुरू करते हैं हैबिटेट से कि कहाँ रहता है वो, उसका आवास कैसा है, है ना। तो अगर हैबिटेट की बात करें तो हैबिटेट में ये कैसे होते हैं, पैरासिटिक होते हैं। क्या होते हैं? परजीवी होते हैं, दूसरों के ऊपर रहते हैं, परजीवी होते हैं, पैरासिटिक होते हैं। लेकिन इनमें से कुछ जो होते हैं सम आर एक्वाटिक, कुछ जलीय भी होते हैं, एक्वाटिक भी होते हैं, मतलब पानी में रहते हैं।
कुछ का हैबिटेट कैसा होता है? पैरासिटिक होता है, दूसरे होस्ट बॉडी के अंदर रहते हैं, और कुछ कैसे होते हैं? एक्वेटिक होते हैं, मतलब जलीय होते हैं। दूसरी मैं बात करूं तो ये कैसे होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। कैसे होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। अभी तक आपने कैसे देखे थे ऑर्गेनिज्म, कैसे थे? डिप्लोब्लास्टिक थे, दो जर्म लेयर प्रेजेंट थी, लेकिन यहाँ पे कितनी जर्म लेयर प्रेजेंट होती है? तीन, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। थर्ड अगर मैं बात करूं तो ये बायलेटरल सिमेट्रिक सिमेट्री शो करते हैं, बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं। यस यस, मैं अभी आपको बताऊंगी बांके बिहारी, बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स देने वाली हूं जब हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, ठीक है। तो बायलेटरल सिमेट्री में ये जो अगर वॉर्म्स को, वॉर्म्स में हमेशा कोई भी वॉर्म होगा ना, उसमें हमेशा बायलेटरल सिमेट्री होगी। अगर उसको कट करोगे बीच में से तो दो इक्वल हाफ्स में वो आपको मिलेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इस ये असिलोमेट होते हैं, चपटे होते हैं, एकदम असिलोमेट होते हैं, एकदम चपटे होते हैं, तो इनमें देह गुहा तो बिल्कुल प्रेजेंट नहीं होता, बीच में जगह तो है नहीं, सिलोमिक कैविटी तो प्रेजेंट नहीं है, तो ये कैसे है? असिलोमेट है, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ, ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, डोर्सल साइड से भी और वेंट्रल साइड से भी बिल्कुल फ्लैटेंड है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड है, आगे और पीछे दोनों साइड से कैसे हैं? फ्लैटेंड है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसकी बॉडी की, बॉडी की तो बॉडी में कुछ पे सेगमेंट्स, कोई किसी किसी की बॉडी अनसेगमेंटेड होती है और किसी की बॉडी सेगमेंटेड होती है। क्या बोला मैंने? किसी की बॉडी सेगमेंटेड होती है, सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, और कुछ की बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड होती है, ठीक है। अनसेगमेंटेड की अगर मैं बात करूं तो किस किस में देखने को मिलता है? प्लानेरिया और फ्लैशियोला, प्लानी प्लानेरिया और फ्लैशियोला, फ्लैशियोला हेपेटिका, इसकी बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड होती है। Good morning, good morning Sudha, Neelam good morning, very good morning बेटा, ठीक है। और जिसमें सेगमेंटेड बॉडी होती है वो होता है टी, टीनिया, टीनिया सोलियम। टीनिया सोलियम की बॉडी कैसी होती है? इसकी बॉडी में सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, खंड प्रेजेंट होते हैं। Skill tech good morning, good morning, very good morning, ठीक है। तो आपने देखा इनकी जो बॉडी होती है वो अनसेगमेंटेड भी होती है, मतलब खंड प्रेजेंट नहीं होते, ऐसे ऐसे किसी में प्रेजेंट भी होते हैं और किसी में प्रेजेंट नहीं होते। जिनमें प्रेजेंट नहीं होते वो जैसे प्लानेरिया और फ्लैशियोला, और जिनमें प्रेजेंट होते हैं सेगमेंट्स वो है टीनिया सोलियम, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? चलो मैं अब चालू काम कर लूं। क्या हो गया? Deepak Tanwar good morning, good morning, ठीक है। और इनकी बॉडी में एडहेसिव ऑर्गन प्रेजेंट होता है। एडहेसिव मतलब ये ऑर्गन कैसे, ये ऑर्गेनिज्म कैसे है? किसी बॉडी के अंदर रहते हैं, होस्ट बॉडी के अंदर रहते हैं, है ना। तो मतलब ये पैरासिटिक है। तो पैरासिटिक अंदर रहने के लिए इनको चिपकने के लिए कुछ ऑर्गन चाहिए, एडहेसिव ऑर्गन कहते हैं इसको।
चिपकने के लिए कुछ ऑर्गन चाहिए, जैसे hooks, sucker, hooks, sucker, scolex, ये कुछ ऑर्गन ऑर्गन्स होते हैं जो इनकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं ताकि ये क्या रह सके, होस्ट बॉडी के साथ चिपके हुए रह सके। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। एट्थ, अब इनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन की बात करूं, एक्सक्रीटरी उत्सर्जन कहां से करते हैं ये, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा भी जाता है। प्रीति यादव गुड मॉर्निंग बेटा, good morning, very good morning. अगर मैं इनकी बात करूं एक्सक्रीटरी ऑर्गन की, कहां से ये बॉडी में से एक्सक्रीट आउट चीजें, वेस्ट चीजें बाहर निकालते हैं, तो इनकी बॉडी के अंदर प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है। इस प्रोटोनेफ्रीडिया को फ्लेम सेल्स भी बोलते हैं, फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे, और इन्हें क्या बोलते हैं? सोलिनियोसाइट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोलिनोसाइट्स भी बोलते हैं। ठीक है, ये किसमें हेल्प करते हैं? गुड मॉर्निंग बोलने आया था, ओके ओके ठीक है। नेक्स्ट, ये कैसे होते हैं? हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, मतलब दोनों बोथ सेक्सेस प्रेजेंट होते हैं, फीमेल और मेल के बोथ सेक्सेस एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं इसकी बात करूं तो इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम बड़ा डेवलप्ड होता है। अभी तक रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप नहीं था, लेकिन यहाँ पे रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसा है? डेवलप्ड है। ठीक है, कैसा है? डेवलप्ड है। इलेवेंथ में अगर बात करूं डेवलपमेंट की, किसकी बात करूं? डेवलपमेंट की, तो इनका डेवलपमेंट कैसा होता है? डेवलपमेंट कैसा होता है? यस, कौन बताएगा कि कैसा डेवलपमेंट पाया जाता है इसमें? तो डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं तो डेवलपमेंट कैसा होता है? यस, कैसा डेवलपमेंट है? तो डेवलपमेंट क्या है? डेवलपमेंट आपका डायरेक्ट भी है, डेवलपमेंट डायरेक्ट भी है और इनडायरेक्ट भी है, डायरेक्ट भी है और इनडायरेक्ट भी है। अगर इन अगर मैं बात करूं कि इनडायरेक्ट में, तो डायरेक्ट में तो कोई लार्वल स्टेज नहीं होती, no larval stage, no larval stage, लेकिन इनडायरेक्ट में क्या होती है? लार्वल स्टेज होती है, लार्वल स्टेज होती है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम इसकी लार्वल स्टेज की बात करें, लार्वल स्टेज आप याद करते जा रहे हैं ना, साथ साथ मैम के साथ साथ याद करते जा रहे हैं ना कि किसमें कौन सा लार्वा प्रेजेंट है। पॉरीफेरा में भी मैंने आपको बताया, आपको मैंने सिलेंट्रेटा में भी बताया। अब नेक्स्ट हम किसकी बात कर रहे हैं? Platyhelminthes की बात कर रहे हैं। तो Platyhelminthes में कौन से लार्वल स्टेज होते हैं? अगर हम बात करें फेशियोला की, फ्लेसियोला, फ्लेशियोला की बात करें तो इसके लार्वल स्टेज बहुत सारे लार्वा प्रेजेंट होते हैं इसकी बॉडी में, जैसा मिरासीडियम, मिरासीडियम के बाद स्पोरोसिस्ट आते हैं, स्पोरोसिस्ट, उसके बाद रेडिया आता है, देन उसके बाद सर्केरियन लार्वा आता है, सर्केरियन, फिर आता है मेटासर्केरियन।
मेटासर्केरियन। तो यहाँ पे डिफरेंट लार्वा प्रेजेंट है किसकी बॉडी के अंदर, फ्लेशियोला की बॉडी के अंदर, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। नेक्स्ट, यहाँ पे नर्वस सिस्टम भी डेवलप्ड होता है। क्या होता है, नर्वस सिस्टम भी आपका क्या है, डेवलप्ड है, नर्वस सिस्टम भी डेवलप्ड है। नर्वस सिस्टम के लिए यहाँ गैंग्लियन प्रेजेंट है, गैंग्लियन प्रेजेंट है और नर्व कॉर्ड भी प्रेजेंट है, नर्व कॉर्ड भी प्रेजेंट है, ठीक है। नर्वस सिस्टम भी डेवलप्ड है, लेडर लाइक होता है, यस वेरी नाइस। अगर मैं इसकी बात करूं second, respiration, respiration, circulation, circulation और स्केलेटल सिस्टम एब्सेंट होता है, और स्केलेटल सिस्टम यहाँ पे क्या होता है, एब्सेंट होता है। जबकि यहाँ पे मस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है, पेशियों वाला सिस्टम जो होता है मस्कुलर, मस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है, मस्कुलर सिस्टम, मस्कुलर सिस्टम यहाँ पे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल मसल सेल्स भी पाई, मस, मसल्स भी पाई जाती हैं, तो यहाँ पे मसल सेल, मसल सिस्टम क्या है, प्रेजेंट है। और इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, इसकी मसल्स का, इसके मस्कुलर सिस्टम का जो ओरिजिन है वो कहाँ से होता है, मेसेनकाइम से होता है, मेसेनकाइम से। ये भी कई बार पूछ लेते हैं, याद रखना, ठीक है। मेसेनकाइम से इसका ओरिजिन हुआ है, किसका, इसके मस्कुलर सिस्टम का। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है, क्योंकि ये किसके अंदर रहते हैं, होस्ट बॉडी के अंदर रहते हैं। होस्ट बॉडी के अंदर रहने की वजह से ये कैसा रेस्पिरेशन करते हैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, जैसा टीनिया सोलियम में देखने को मिलता है, टीनिया सोलियम में देखने को मिलता है, क्योंकि ये क्या है, एक एक्टोपैरासाइट, सॉरी एंडोपैरासाइट है, एंडोपैरासाइट है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। नाउ नेक्स्ट, अब इसका रेस्पिरेशन भी हो गया, अब हम बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम की। डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पे किसी में तो डाइजेस्टिव एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होती है, किसी में तो कुछ में तो एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होती है, एलिमेंट्री कैनाल क्या होती है, प्रेजेंट होती है, लेकिन कुछ में जैसे, जैसे कौन सी क्लास, सेस्टोडा क्लास की बात करें तो क्या होता है यहाँ पे एलिमेंट्री, ये ब्लाइंड सैक होता है, ब्लाइंड सैक होता है, मतलब एनस एब्सेंट होता है, माउथ तो प्रेजेंट होता है लेकिन एनस एब्सेंट होता है। Good morning Nisha, good morning बेटा, ठीक है, क्लियर है। तो एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होती है कईयों में, लेकिन ज्यादातर कैसा होता है, कैस्टोडा कैस्टोडा क्लास, क्लास में क्या होता है, ये ब्लाइंड सैक होता है, मतलब एनस वहां पे प्रेजेंट नहीं होता, ओनली माउथ प्रेजेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो ये रीजनरेशन करते हैं, क्या करते हैं, रीजनरेशन। किसमें, प्लानेरिया में देखा है, प्लानेरिया में हमने रीजनरेशन देखा है, ठीक है, क्लियर है, यस। अब हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आपके एग्जाम में मैंने आपको बताया था कि सिलेंट्रेटा में आपको एग्जाम्पल से क्वेश्चन मिलेंगे, यहां पे आपको इसकी क्लासेस से क्वेश्चन मिलेंगे। किससे मिलेंगे, क्लासेस से। तो पहली क्लास होती है इसकी टर्बुलेरिया।
दूसरी क्लास होती है इसकी ट्रिमेटोडा, ट्रिमेटोडा। थर्ड क्लास होती है केस्टोडा। फर्स्ट है ट्यूबुलेरिया, सेकंड है टर्मेडो, ट्रिमेटोडा और थर्ड है केस्टोडा। ठीक है, अब यहां पे हमने बात करनी है इसकी क्लासेस की। किसकी बात करनी है? क्लासेस की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक अच्छे से क्लियर हो गए। Any doubt at any end, कोई भी डाउट इसके जनरल कैरेक्टर्स के ऊपर तो बता दो अभी। चलो अब हम बात करते हैं किसकी, क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, यही याद हो जाएगा, कहीं और बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात करेंगे इसकी फर्स्ट क्लास की। दूसरे पेन से लिख लेते हैं, फर्स्ट क्लास टर्ब्यूलेरिया, टर्ब्यूलेरिया। दूसरी की बात करेंगे ट्रीमेटोडा, ट्रीमेटोडा। तीसरी की बात करेंगे केस्टोडा। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चलो अब एक एक डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे टर्बुलेरिया की। टर्बुलेरिया में क्या होता है? टर्बुलेरिया में अगर मैं आपसे पूछूं ये कैसे ऑर्गेनिज्म है, सबसे पहले ये ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं? फ्री स्विमिंग होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, सॉरी स्विमिंग कह रही हूँ, क्या होते हैं? फ्री लिविंग होते हैं, मतलब ये एक्वेटिक रीजन में रहते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, ये किसी के अंदर नहीं रहते, ये फ्री लिविंग है। ठीक है, लेकिन ये वाले जो होते हैं ये पैरासिटिक होते हैं। कैसे होते हैं? पैरासिटिक होते हैं। और ये भी पैरासिटिक होते हैं, मतलब किसी होस्ट के अंदर ये क्या करते हैं? सर्वाइव करते हैं, पैरासिटिक इन नेचर होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं नेक्स्ट, तो इनकी बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड होती है। मैंने अभी आपको बताया कि इनकी बॉडी कैसी है? अनसेगमेंटेड है, यहाँ पे कोई सेगमेंट्स प्रेजेंट नहीं है। जबकि इसकी बॉडी भी अनसेगमेंटेड होती है, इधर भी बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड होती है, लेकिन यहाँ पे बॉडी में सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, और इनको क्या कहते हैं? प्रोग्लॉट प्रोग्लॉटिड्स बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? ये फ्री स्विमिंग होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, ये पैरासिटिक होते हैं, ये इनकी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, कोई भी खंड प्रेजेंट नहीं है बॉडी में, कोई भी सेगमेंट्स प्रेजेंट नहीं है, इनकी भी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, लेकिन यहाँ पे सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, अब मैंने अभी आपको बताया कि जो यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल होती है, एलिमेंट्री कैनाल होती है, वो क्या होती है? एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट होती है।
यहाँ पे भी एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट, यहाँ पे भी एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट, लेकिन यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल क्या होती है? एब्सेंट होती है। ये अपना खाना कहाँ से ले लेते हैं? होस्ट से ले लेते हैं। यहाँ पे एलिमेंट्री, क्योंकि ये एंडोपैरासाइट होते हैं, यहाँ पे जो एलिमेंट्री कैनाल है वो क्या होती है? टोटली एब्सेंट होती है। नेक्स्ट, इनका जो एपिडर्मिस होता है, क्या बोला? इनका जो एपिडर्मिस होता है, एपिडर्मिस बाहर वाली लेयर होती है, वो कैसी होती है? सिलिएटेड होती है। यहाँ पे सीलिया प्रेजेंट है, सिलिएटेड होती है। यहाँ की इसमें इसमें क्या है? ये नॉन सिलिएटेड है, यहाँ पे कोई सीलिया प्रेजेंट नहीं है, नॉन सिलिएटेड है। ये फ्री स्विमिंग है, इसको पानी में रहना होता है, उसके लिए इसको मूवमेंट शो करनी पड़ती है, जिसकी इसकी एपिडर्मिस में सीलिया प्रेजेंट होता है। यहाँ पे ये नॉन सिलिएटेड होती है, यहाँ पे दोनों में सीलिया एब्सेंट होता है। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या बोला, यहाँ पे रैप्डाइट्स प्रेजेंट होते हैं। ये रैप्डाइट्स क्या होते हैं, कोई बताएगा मुझे रैप्डाइट्स क्या हैं? ये रैप्डाइट्स क्या होते हैं? ये रैप्डाइट्स क्या होते हैं? ये बॉडी वॉल के ऊपर एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, स्पेशल सेल्स होते हैं। ये सिक्रीटरी सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? सिक्रीटरी सेल होते हैं। यहाँ पे ये सिक्रीटरी सेल प्रेजेंट होते हैं, रैबाइट्स प्रेजेंट होते हैं। किसके अंदर? ट्यूबुलेरिया के अंदर। जबकि यहाँ पे एब्सेंट होते हैं और यहाँ भी एब्सेंट होते हैं। यहाँ भी क्या होते हैं? एब्सेंट होते हैं। वहां भी एब्सेंट है, यहाँ भी एब्सेंट है, लेकिन इसके अंदर रैप्डाइट्स क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। म्यूकस सिक्रीट करते हैं, ये सिक्रीटरी सेल्स होते हैं। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो अब यहाँ पे अब बात करेंगे इसके कौन से ऑर्गन की, एडहेसिव ऑर्गन्स की। किसकी बात करेंगे? एडहेसिव ऑर्गन्स की। कौन से एडहेसिव ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं? एडहेसिव ऑर्गन्स की। तो यहाँ पे एडहेसिव ऑर्गन एब्सेंट होते हैं किसमें? ट्यूबुलेरिया में, क्योंकि ये तो पैरासाइट नहीं है, किसी के अंदर नहीं रहते, एडहेसिव ऑर्गन्स तो चिपकने का काम करते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है? एब्सेंट है। किसके अंदर? ट्यूबुलेरिया के अंदर। अगर हम बात करें ट्रिमेटोडा की, तो ट्रिमेटोडा के अंदर जो सकर्स होते हैं, सकर्स तो प्रेजेंट होते हैं, लेकिन यहाँ पे स्कॉलेक्स एब्सेंट होता है। हमने एक, मैंने आपको एक बार पहले भी बताया था स्कॉलेक्स के बारे में। यहाँ पे स्कॉलेक्स क्या होता है? एब्सेंट होता है, जबकि सकर्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। और यहाँ पे बोथ सकर्स और सोलेक्स दोनों होते हैं, सकर और स्कॉलेक्स दोनों प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर, कैस्टोडा के अंदर। ये इसकी, यही इसको क्या करता है? डिफ्रेंशिएट करता है। क्लियर है इतनी बात? आपको मेरे पीछे दिख रहा है? दिख रहा है बेटा?
यस, अगर मैं वॉर्म्स की बात करूं तो इन इन वॉर्म्स को कहते हैं एडी वॉर्म्स। क्या बोलते हैं? एडी वॉर्म्स। इनको बोलते हैं fluke worms, fluke worms, flukes बोलते हैं या फ्लूक वॉर्म्स बोलते हैं। इनको बोलते हैं टेप वॉर्म, टेप वॉर्म्स। इनको बोलते हैं एडी वॉर्म्स, इनको बोलते हैं फ्लूक्स, इनको बोलते हैं टेप वॉर्म्स। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसकी डायरेक्ट ट्यूबुलेरिया, टर्बुलेरिया, सॉरी किसकी बात कर रहे हैं? टर्ब्यू टर्बुलेरिया, और यहाँ पे ट्रिमेटोडा, और यहाँ पे केस्टोडा। मैंने अभी आपको क्या बताया? मैंने अभी आपको बताया कि इसके अंदर, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर, इसके अंदर डेवलपमेंट, डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो डेवलपमेंट कैसा है, तो ट्यूबुलेरिया के अंदर जो डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है? डायरेक्ट होता है। कैसा होता है? डायरेक्ट होता है। याद रखना, ट्यूबुलेरिया के अंदर डेवलपमेंट कैसा है? डायरेक्ट है। यहाँ पे डायरेक्ट डेवलपमेंट कैसा है? इनडायरेक्ट है। और यहाँ पे कैसा है? यहाँ पे भी इनडायरेक्ट है। ओहो, यहाँ पे भी क्या है? इनडायरेक्ट है, मतलब यहाँ पे भी लार्वल स्टेज होगी। आपको मैंने इनडायरेक्ट वाला फ्लैशियोला का तो बताया था, कौन कौन से आ, लार्वा मिलेंगे वहां पे, मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया और सरकेरिया और मेटासर्केरिया। ठीक है, अगर हम कैस्टोडा की बात करें तो कैस्टोडा में भी कुछ लार्वल स्टेजेस होती है जिनको हम कहते हैं ऑन्कोस्फीयर, ऑन्कोस्फीयर, ठीक है, और दूसरा होता है सिस्टेरियस, सिस्टेरियस, और तीसरा होता है हेक्साकेनाथ, हेक्साकैंथ। ये कुछ लार्वल स्टेज है किसकी? कैस्टोडा की लार्वल स्टेजेस है। और यहाँ तो इसकी लार्वल स्टेजेस तो आपने पढ़ी थी अभी, कौन कौन सी मैंने बताई थी? मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट है ना, कैस्टोडा, सर, सरके, सरके, सरकेरियन, सरकेरियन और मेटासर्केरियन, मेटासर्केरियन। ठीक है, अगर हम इसके एग्जाम्पल्स की बात करें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे आपको कौन सा एग्जाम्पल देखने को मिलता है? प्लेनेरिया। कौन सा देखने को मिलता है? प्लेनेरिया। अगर हम ट्रिमेटोडा की बात करें तो यहाँ पे पहला एग्जाम्पल है फ्लेसियोला, फ्लेशियोला हिपैटिका। क्या है? फ्लेशियोला हिपैटिका, जिसको हम क्या बोलते हैं? शिप लिवर फ्लूक भी बोलते हैं, शिप लिवर फ्लूक भी बोलते हैं, लिवर फ्लूक। और इसको क्या चाहिए होता है? इसको दो होस्ट चाहिए होते हैं। इसकी इसका लाइफ साइकिल कैसा होता है? डाइजेनेटिक होता है। क्यों? क्योंकि इसको दो होस्ट चाहिए होते हैं। कौन कौन से? एक तो शिप और दूसरा स्नेल।
ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो सिस्टो सिस्टोस्टोमा, सिस्टोस्टोमा जिसको क्या कहते हैं, ब्लड फ्लूक भी बोलते हैं, ब्लड फ्लूक क्या बोलते हैं, ब्लड फ्लूक भी बोलते हैं। और एक होता है पैरागोनियम, जिसको पैरागोनिज्म, जिसको क्या बोलते हैं, लंग फ्लूक बोलते हैं, लंग फ्लूक, पैरागोनिज्म, ठीक है। जबकि अगर हम इस इधर बात करें, जबकि हम किसकी बात करें, इसकी बात करें, तो यहां पे पहला एग्जाम्पल कौन सा है, कौन बताएगा, Taenia solium, Taenia solium, Taenia solium. और इस टीनिया सोलियम को क्या बोलते हैं, पोर्क, पोर्क टेपवर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पोर्क टेपवर्म बोलते हैं। और इसका दूसरा एग्जाम्पल है टीनिया, टीनिया सेगिनाटा, जो क्या है, बीफ टेपवर्म है, बीफ, बीफ टेपवर्म है, जो पिग के उसमें मिलता है और जो बीफ के उसमें मिलता है, ठीक है। Yes, Schistosoma, yes very good, Schistosoma, S C, yes ये सही है, S C H C I O stoma, ठीक है। लेकिन पहले इसको ऐसे भी लिखा जाता था, ठीक है, अब आपकी बुक्स में ऐसे लिखा होगा। क्लियर है इतनी बात? चलो, तो ये बात आपको क्लियर हो गई, ये बात आपको क्लियर हो गई। आपको ट्यूबुलेरिया, ट्रिमेटोडा और कैस्टोडा की क्लासेस क्लियर हो गई। Yes everybody in the chat box, ये तीनों क्लासेस और इसका जनरल क्लासिफिकेशन क्लियर हो गया। मैंने आपको बोला, मैंने आपको बोला कि जब मैं पढ़ाती हूँ ना आपको Biology, अभी आप Biology पढ़ रहे हैं, अगर आपको ये याद रखना है ना तो आप क्या बनाओ, रोज के रोज एक नोट्स बनाओ, रोज के रोज एक एक फाइलम के नोट्स बनाओ अपने हैंड से, अपने हैंड से। अगर इसी फ्लो चार्ट में आप एक नोट्स बना लेंगे ना रोज, जैसे यहाँ पे आपने ये पॉरीफेरा का बना लिया, ये सिलेंट्रेटा का बना लिया, और अब ये किसका बना लिया, Platyhelminthes का बना लिया। तो जब आप रिवाइज करोगे ना इस पूरी क्लास, इस पूरे किंगडम को, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कोई भी not even a single problem आप फेस करोगे, कोई भी नहीं प्रॉब्लम होगी। आप फटाफट इनको उठाओगे और क्या करोगे, रिवाइज करना शुरू कर दोगे, ठीक है। क्लियर है? क्या बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो बेटा? एकाइनोकोकस ग्रैनुलोसस, एकाइनोकोकस ग्रैनुलोसस, एकाइनोकोकस ग्रैनुलोसस, हाँ किस क्लास में आता है, क्या पूछा है, क्या पूछा है बेटा? कैस्टोडा में आता है। यस, हाइडेटेड वॉर्म है ये। यस, डॉग टेपवर्म बोलते हैं इसको। यस, वेरी नाइस, कैस्टोडा में आता है क्योंकि ये ड्वेल करता है, अंदर अंदर घुसता है। किसके? कैनीन्स के, कैनीन्स के इंटेस्टाइन में, इसीलिए इसको डॉग डॉग टेपवर्म बोलते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट। और ये डिजीज भी कॉज करता है, है ना, एकाइनोकोकोसिस डिजीज भी कॉज करता है ये। चलो नेक्स्ट, अब हम बात कर लेते हैं, तो ये हम कुछ थ्योरी है जो आपको पढ़नी है, ठीक है, यही मैम ने सारा कुछ बताया हुआ है। अब हम मूव कर रहे हैं किसकी तरफ, अब हम मूव कर रहे हैं क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, चलो क्वेश्चन देखो क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है हमारा, solenocytes and nephridia are respectively found in Platyhelminthes and Annelida, Annelida and Nematoda, Cnidarian and Mollusca या मोलस्का एंड एकाइनोडर्मेटा। ठीक है, चलो सोलिनोसाइट्स और नेफ्रीडिया, क्या बोला है? सोलिनोसाइट्स और नेफ्रीडिया दोनों किसमें पाए जाते हैं? सोलिनोसाइट्स ये दोनों क्या है? एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, एक्स एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। क्या है दोनों? एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। तो किसमें पाया जाता है? सोलिनोसाइट्स किसमें पाए जाते हैं? अभी हमने बात की Platyhelminthes में पाए जाते हैं, है ना, और नेफ्रीडिया एनेलिडा में पाए जाते हैं। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? Platyhelminthes एंड एनेलिडा। ठीक है, very good, very good Neerja, Nisha, Sudha, Neelam, Shivangi, skill tech, Zoya, Banke Bihari, very nice बेटा, वेरी गुड। ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। चलो next, which of the following is free living flatworm? Flatworm, अब इसमें से कौन से फ्री लिविंग है? आपने देखा ये पैरासिटिक भी होते हैं और फ्री लिविंग भी होते हैं। फ्री लिविंग कौन सा है? प्लेनेरिया है, टीनिया है, फ्लेशियोला है या फेरिटिमा है? यस, कौन सा फ्री फ्री लिविंग है? मतलब कि जो किस जो पैरासिटिक नहीं है, एक्वेटिक है, कौन सा है इनमें से? अभी हमने बात करी थी किसकी, कौन सी क्लास की जो फ्री लिविंग होते हैं? टर्बिलेरिया, है ना। ये टर्बिलेरिया कैसे होते हैं? ये एक्वेटिक होते हैं, एक्वेटिक होते हैं और फ्री लिविंग होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं। ठीक है, तो प्लेनेरिया बेटा, प्लेनेरिया, निशा प्लेनेरिया होगा, टीनिया नहीं होगा। टीनिया कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? ये तो कैस्टोडा से बिलोंग करता है, है ना।
चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। The free living Platyhelminthes are Turbellaria, Cestoda, Trematoda या ट्रिमेटोडा एंड केस्टोडा। ये सेम क्वेश्चन आ गया, अभी मैंने आपको बताया, वहां पे आपसे एग्जाम्पल पूछा था, यहाँ से आपसे क्लास पूछ लिया। मैंने आपको बताया था इसकी क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, वहां पे एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट थे, यहाँ पे क्लासेस इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूरी पूरी क्लासेस के बारे में बात करी जाती है। तो कौन कौन सी क्लास है? टर्बुलेरिया, दूसरी कौन सी है? ट्रिमेटोडा, और तीसरी कौन सी है? केस्टोडा। ठीक है, तो टर्बिलेरिया से बिलोंग करते हैं फ्री लिविंग। चलो next, miracidium larva occurs in the history of round worm, liver fluke, earthworm या टेप वॉर्म। मिरासीडियम लार्वा किसमें पाया जाता है? किसकी लाइफ साइकिल में पाया जाता है miracidium larva? Turbellaria is correct. Neerja, Neerja, Shivangi, Nisha, Banke Bihari, Zoya, skill tech, very good, very nice बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया है। मिरासीडियम लार्वा, मिरासीडियम लार्वा किसमें पाया जाता है? राउंड वॉर्म की लाइफ हिस्ट्री में पाया जाता है, लिवर फ्लूक की लाइफ हिस्ट्री में पाया जाता है, अर्थवॉर्म की लाइफ हिस्ट्री में पाया जाता है या टेप वॉर्म की। तो मैंने अभी आपको बताया था कौन कौन सी लार्वा, मिरासीडियम, उसके बाद स्पोरोसिस्ट, स्पोरोसिस्ट, उसके बाद यस कौन बताएगा? रेडिया, उसके बाद सर्केरियन, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। किसकी लाइफ साइकिल है ये? किसकी लाइफ साइकिल है? Life cycle of liver fluke या Fasciola hepatica, Fasciola hepatica. B is correct, very nice. Shivangi, Purnima, Nisha, Zoya, Shailja, Purnima, very good. Banke Bihari, very nice बेटा, very good. Neerja, very nice. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करो अब। Cestodes are distinguished from other flatworms by the absence of nervous system, digestive system, excretory system या reproductive system. आपको पता है इसकी क्लास में टर्बिलेरिया, टर्बिलेरिया, ट्रिमेटोडा और केस्टोडा है ना, ये केस्टोडा इनसे कैसे डिफर है, इन दोनों से कैसे डिफर है? नर्वस सिस्टम से, डाइजेस्टिव सिस्टम से, एक्सक्रीटरी सिस्टम से या रिप्रोडक्टिव सिस्टम से? यस, कैसे डिफरेंट, कैसे डिफरेंट है तीनों दोनों से, इन दोनों क्लासेस से ये केस्टोडा कैसे डिफरेंट है, क्या डिफरेंस है इन दोनों के बीच में? तो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम अलग होता है, है ना। इसका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है? इसमें एलिमेंट्री कैनाल एब्सेंट होती है। डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है? डिफरेंट होता है क्योंकि इसमें एलिमेंट्री कैनाल एब्सेंट होती है। एलिमेंट्री कैनाल एब्सेंट क्यों होती है? क्योंकि अपना पचा पचाया खाना किससे लेते हैं? ये एंडोपैरासिटिक होते हैं, होस्ट से लेते हैं, तो इसलिए इनको अपनी डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत नहीं है, एलिमेंट्री कैनाल की जरूरत नहीं है। ठीक है, क्लियर है? चलो next, which one of the following is an example of platyhelminths? Platyhelminthes का एग्जाम्पल क्या है? ट्रिपैनोसोमा, सिस्टोस्टोमा, प्लाज्मोडियम या विचेरिया? यस, नाइस बेटा, Purnima very good, skill tech very good, Zoya very good, Nisha very good, Shivangi very nice. ठीक है, हाँ, बांके बिहारी क्योंकि वो होस्ट के अंदर रहते हैं इसीलिए उनको क्या जरूरत नहीं होती, एलिमेंट्री कैनाल की जरूरत नहीं होती। मैम कहीं कहीं नर्वस सिस्टम भी दे रखा है, नहीं नर्वस सिस्टम में क्यों नर्वस सिस्टम दे रखा है? क्योंकि वहां पे नर्व कॉर्ड नहीं होती। लेकिन अगर यहाँ पे आपको डायरेक्टली ये दे रखा होता गैंग्लियन और नर्व कॉर्ड में डिफरेंस पूछा होता तब क्लियर हो, करेक्ट होता, लेकिन यहाँ पे नर्वस सिस्टम दे रखा था पूरा। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल है Schistosoma. Yes, very good, very nice, Banke Bihari, Neerja, Sudha, Neelam very good, Nisha very good, Shivangi. अब ये भी बता दो ये कौन सी क्लास से बिलोंग करता है साइसोस्टोमा? यस, कौन सी क्लास से बिलोंग करता है ये, कौन सी क्लास से बिलोंग करता है बेटा? पोलर नर्व्स प्रेजेंट होती हैं यहाँ पे, पोलर न्यूरॉन मैंने आपको पहले भी बताया था पोलर न्यूरॉन के बारे में, है ना। तो बताओ कौन सी क्लास से बिलोंग करता है Schistosoma? Yes, very nice, fast fast, जल्दी से बताओ कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? ट्रिमेटोडा, यस, ठीक है, चलो next, Platyhelminthes represent an example of cellular grade of organization, tissue grade of organization, organ system grade of organization या tissue organ grade of organization. जो Platyhelminthes होते हैं वो किसका एग्जाम्पल है, क्या है ये? Organ level of organization, organ system, यहाँ पे क्या होता है, ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, क्लियर है बेटा? यहाँ पे क्या है, ऑर्गन सिस्टम डेवलप्ड है। आपने देखा नर्वस सिस्टम भी कुछ हद तक डेवलप्ड हो चुका था, आपने देखा एक्सक्रीटरी सिस्टम भी है, ऑर्गन्स प्रेजेंट है क्योंकि वहां पे, ठीक है, तो ये क्या है, organ system, organ system grade of organization है। Next, diagenetic, example of diagenetic platyhelminths. Yes, diagenetic platyhelminths.
कौन बताएगा? डाई, डायजेनेटिक Platyhelminthes जो क्या करते हैं, they require two host to complete their life cycle, their life cycle. Tissue system होगा यहाँ पे बेटा। मैंने आपको जब आप पहले भी बोल रहे थे एक बार, याद है जब हम क्लास पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था, यहाँ पे लिखा होगा organ tissue system of organisation. यहाँ पे ऑर्गन्स भी डेवलप्ड हो चुके होते हैं। आपने देखा एडेसिव ऑर्गन्स प्रेजेंट है, आपने देखा एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट है, नर्वस सिस्टम वेल डेवलप्ड है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, लिवर फ्लूक्स होंगे। क्या होंगे? लिवर फ्लूक्स होंगे। इसको क्या बोलते हैं? फ्लेशियोला बोलते हैं, फ्लेसियोला बोलते हैं। ये अपनी लाइफ साइकिल किसमें कंप्लीट करता है? शिप में और स्नेल में, ठीक है, फ्लैशियोला होगा। चलो next, Cysticercus larva is the larva of liver fluke, tapeworm, Ascaris या मोलस्का। सिस्टीसेरस लार्वा किसका एग्जाम्पल है? Yes, everybody in the chat box. Cysticercus larva, अभी मैंने आपको तीन लार्वा बताए थे, किसके? कौन बताएगा? देख लें एक बार। यस, यहाँ पे मैंने आपको बताया था सिस्टीसेरस, ऑन्कोस्फीयर और हेक्सा, हेक्साकेनाथ किसका है? केस्टोडा का। किसका है? केस्टोडा। और इनको क्या बोलते हैं? केस्टोडा को क्या बोलते हैं? यस, कौन बताएगा क्या बोलते हैं? चलो क्या बोलते हैं? ऑन्कोस्फीयर, सिस्टीसेरस और हेक्साकेनाथ। किसके लार्वल स्टेज है? लार्वल स्टेज है किसकी? केस्टोडा की। और इन केस्टोडा को क्या बोलते हैं? टेपवर्म बोलते हैं, ठीक है। वेरी नाइस, वेरी गुड बेटा, very nice. Skill tech, Shivangi, Neerja, Zoya, Shailaja, very good बेटा, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। Planaria, liver fluke and Taenia solium, all are segmented, all are found in gut, all have coelom या ऑल आर फ्लैटवॉर्म्स।
बताओ प्लानेरिया, लिवर फ्लूक और टीनोसोलियम, तीनों के तीनों सारे के सारे सेगमेंटेड है? तो सेगमेंटेड तो नहीं है, सिर्फ टीनिया सोलियम सेगमेंटेड होता है, ना तो लिवर फ्लूक होता है ना प्लेनेरिया होता है। All are found in gut, तो लिवर फ्लूक और टीनिया सोलियम तो गट में पाए जाते हैं, लेकिन प्लानेरिया तो नहीं पाया जाता। ऑल हैव सिलोम, इनके पास तो सिलोम होता ही नहीं, ये तो असिलोमेट है। ऑल आर फ्लैटफॉर्म्स, लेकिन सारे के सारे क्या है, Platyhelminthes है। वेरी गुड, डी होगा flatworms. Neerja very nice, Banke Bihari very good, Zoya C कह रहे हो, सिलोम कैसे होगा जोया, सिलोमेट असिलोमेट होता है बेटा। Nisha D is correct, very nice. Neelam D is correct. Babita Chopra good morning बेटा, good morning. Neerja D is correct, skill tech D is correct, Zoya D D correct है, Sudha D, Shivangi D, very nice. चलो next, Turbellarian epidermis differ from differ from that of Trematoda due to, अभी मैंने आपको बताया तीनों की क्लासिफिकेशन में डिफरेंस बताया ना, तो अब बताओ ट्यूबुलेरियन की जो एपिडर्मिस होती है वो कैसे डिफर होती है ट्रिमेटोडा से। Good morning Alka Rai, good morning बेटा। तो देखो आपने ये क्लास, मतलब मैंने आपको पहले रिवाइज करा दी पूरा को पूरा एक फाइलम कौन सा, Platyhelminthes, तो आप बिल्कुल आंसर सही कर पा रहे हैं इन क्वेश्चंस के, है ना, बिल्कुल वैसे के वैसे सही कर पा रहे हैं जैसे मैम बता रही थी, जैसे मैम ने अभी एक्सप्लेन किया आपने वैसे ही वैसे सारे आंसर करेक्ट किए, वेरी नाइस। इसका मतलब बहुत ध्यान से सुनते हैं ये मैम की क्लास, बड़े अटेंटिव है, ठीक है। तो नीरजा कह रही है ए और सी होगा, बांके बिहारी कह रहा है प्रेजेंस ऑफ सीलिया होगा, ओके। शिवांगी भी कह रही है प्रेजेंस ऑफ सीलिया होगा, ओके। सीलिएटेड, सब लोग कह रहे हैं इसका आंसर सी होगा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। लेकिन मेरे को अभी नीरजा का आंसर आया था बोथ ए एंड सी होगा, very good Neerja, both A and C होगा। अब मुझे इनको दिखाना पड़ेगा, मुझे क्या करना पड़ेगा, इनको दिखाना पड़ेगा कि मैम ने अभी क्या बताया था, मेरे को बताना पड़ेगा अभी कि मैम ने क्या बताया था इसमें। यस yes, अब देखो मैंने आपको बताया था टर्बिलेरिया में इसकी जो एपिडर्मिस होता है वो सिलिएटेड होता है। एपिडर्मिस की बॉडी वॉल एपिडर्मिस में ही तो होती है, बॉडी वॉल में रेबाडिट्स भी प्रेजेंट होते हैं, स्पेशल सेल भी प्रेजेंट होते हैं, सिर्फ और सिर्फ ट्यूबुलेरिया में, जबकि ये नॉन सिलिएटेड होता है, यहाँ एब्सेंट होता है, ये भी नॉन सिलिएटेड होता है, ये एब्सेंट होता है। तो ये दोनों चीजें यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट है, एपिडर्मिस सिलिएटेड भी है और रैप्डाइट्स भी प्रेजेंट है। तो आपसे क्वेश्चन में तो यही पूछा गया है बेटा कि उन दोनों में डिफरेंस बताओ उसकी एपिडर्मिस में। एपिडर्मिस बॉडी वॉल में तो होती है ना, तो इसका आंसर होगा सीलिया भी होता है और रेबैडिट्स भी होते हैं, ठीक है, क्लियर है। Very good very good Ankita Bhatnagar, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। चलो next, Platyhelminthes are called round worms, flat worms, blind worms या ट्यूबिकुलस वॉर्म्स।
क्या पूछा गया है? Platyhelminthes को क्या कहा जाता है? और आप मेरे को ये भी बता दो कि इसकी क्लासिफिकेशन में टर, टर्बिलेरिया, टर्बिलेरिया, ट्रिमेटोडा और कैस्टोडा, इनको क्या कहा जाता है, कौन कौन से वॉर्म्स कहा जाता है? ठीक है, यस, रेब्डाइट्स भी होगा। तो यहाँ पे फ्लैट वॉर्म्स आंसर करेक्ट है, वेरी गुड बेटा। ब्लाइंड वॉर्म्स कौन कह रहा है? नीलम बेटा, फ्लैट वॉर्म्स होता है। प्लेटी मतलब फ्लैट, हेलमिन्थ्स मतलब वॉर्म्स, ठीक है। अब बताओ टर्बिलेरिया कौन से वॉर्म्स होते हैं? ये एडी वॉर्म्स होते हैं। कौन से वॉर्म होते हैं? एडी वॉर्म्स। इनको क्या कहा जाता है? एडी वॉर्म्स कहा जाता है। ट्रिमेटोडा को क्या कहा जाता है? फ्लूक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फ्लूक्स कहा जाता है। कैस्टोडा को क्या कहा जाता है? टेप वॉर्म कहा जाता है। ठीक है, क्लियर है? Very nice, very good, flatworms is correct. और ये भी याद रहेगा कि इनकी क्लासेस को कौन कौन से वॉर्म्स कहा जाता है। ठीक है, एडी वॉर्म्स, फ्लूक्स और tape worm. B is correct, very nice, very good बेटा, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Flame cells are excretory organ of planaria, hydra, hydrilla या cockroach. Flame cells, flame cells, solenocytes और तीसरा क्या नाम था? Protonephridia, protonephridia. These are the excretory organs of किसके? Excretory organ of Platyhelminthes. Yes, planaria. कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? कौन बताएगा? टर्बिलेरिया, है ना? कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? टर्बिलेरिया। ठीक है, क्लियर है? चले नेक्स्ट। चलो लॉरेल्स कैनाल, यस ये बताएंगे आप। Laurel's canal is found in, is found in amoeba, paramecium, Fasciola या हाइड्रा। लॉरल्स, लॉरल्स कैनाल ये नहीं पता होगा, मैं बता देती हूँ, लेकिन जिसने क्लास में पढ़ा होगा उसको कुछ कुछ याद होगा। मैंने बताया था आपको ये कहाँ से अराइज होता है, ये ओविडक्ट से। ये किस क्या काम करता है? ये लॉरल्स कैनाल क्या काम करती है? ये स्पर्म डक्ट कहलाती है, स्पर्म को कैरी करती है, स्पर्म डक्ट। ठीक है, ब्रीडिंग सीजन में इसकी ओपनिंग होती है। ठीक है, फ्लैशियोला में पाई जाती है, यस फ्लैश फ्लैशियोला में पाया जाता है। और ये कब ओपनिंग होती है इसकी? ब्रीडिंग सीजन में, ब्रीडिंग सीजन में। ये किसके लिए हेल्प करती है? क्रॉस फर्टिलाइजेशन के लिए, क्रॉस फर्टिलाइजेशन के लिए।
और ये क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता कहाँ पे है? क्योंकि ये तो होस्ट में रहते हैं, तो ये उसके बाइल डक्ट में, बाइल डक्ट ऑफ होस्ट में, बाइल डक्ट ऑफ होस्ट में इनका फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लैशियोला आएगा, ठीक है, क्लियर है बेटा? फ्लैशियोला, यस, क्रॉस फर्टिलाइजेशन के लिए होता है, ठीक है। चलो next, Fasciola is correct. Next, turbellarians are free living nematodes, annelids, trematodes या फ्लैटवॉर्म्स। टर्बुलेरियन क्या है? एक बाइल डक्ट के अंदर होता है। यस, वेरी गुड। चलो जल्दी से बताओ टर्बुलेरियंस क्या है, टर्बुलेरियंस क्या है? और एक बार फटाफट से चैट, चैट बॉक्स में ये भी बता दो, क्या आपको ये वाला method, this method of learning अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? Everybody in the chat box, क्या इससे आपकी रिवीजन बहुत अच्छी हो रही है? इससे आपका एनिमल किंगडम बहुत अच्छा हो रहा है? Everybody in the chat box, क्या आपको ये मेथड अच्छा लग रहा है? तभी हम कंटिन्यू करेंगे प्लांट के लिए भी। प्लांट किंगडम भी हम ऐसे ही पढ़ेंगे बेटा इसके बाद। जल्दी से बता दो एक बार। यस, प्लेटफॉर्म्स इज करेक्ट। जल्दी से जो मैम ने क्वेश्चन पूछा है, क्या आपको ये method, yes good, yes ma'am, yes ma'am, okay, best method of learning, yes, okay, yes ma'am, yes ma'am, very good, yes. चलो, कोई बच्चा है ऐसा जो जो ये सोच रहा हो कि ये वाला ये वाला मेथड सही नहीं है? कोई भी, हम उसके हम उसके भी क्या लेंगे, उसके भी व्यूज लेंगे भाई, सबको हक है अपनी बात रखने का, ठीक है। इफेक्टिव है, ओके, लर्निंग मेथड इफेक्टिव है ये वाला, ठीक है, वेरी नाइस, वेरी गुड बेटा। मैम मुझे एक न्यू पॉइंट मिला, बोलो बांके, यस, फ्री टू से, जल्दी बताओ मैम को भी पता चले। वेरी नाइस, वेरी गुड। तो इससे आपको हर एक फाइलम अच्छे से क्लियर हो रहे हैं और आप, और होपफुली आप भी ऐसे ही तैयारी कर रहे होगे जो मुझे नहीं पता था। क्या नहीं पता था, क्या नहीं पता था बांके बिहारी? बहुत अच्छा स्टूडेंट है ये भी। Tapeworms obtain their food from mouth, suckers, outer surface या ऑल ऑफ अबव। कभी कभी मिक्स भी होना चाहिए। अच्छा, एडीवॉर्म्स नहीं पता थे, ओके। बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम क्लास में हमें लगता है कि हमें आता है, लेकिन हम जब क्लास में पहुंचते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलती हैं, है ना। कभी कभी मिक्स भी होने चाहिए, ठीक है, ओके ओके बेटा। Tapeworm obtain their food from mouth, suckers, outer surface या ऑल ऑफ अबव।
यस, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, टेपवर्म कौन से हैं? टेपवर्म जिसके पास क्या प्रेजेंट होता है? Tapeworm, yes, tapeworm obtain their food from all of above. Yes, वैसे तो ये इंटेग्यूमेंट से लेता है अपना खाना, किससे लेता है? इंटेग्यूमेंट, एब्जॉर्प्शन करता है ये, किसके द्वारा? इंटेग्यूमेंट द्वारा, तो आउटर सरफेस होगा। ठीक है, यही मैं जानना चाह रही थी, ऑल ऑफ अबव नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि सकर्स किसके लिए यूज करे, करता है ये? सकर्स तो यूज करता है एडेसिव ऑर्गन के लिए, चिपकने के लिए। ठीक है, ये, ये कैसे करता है? एब्जॉर्प्शन करता है, क्योंकि इस, इसका तो एलिमेंट्री माउथ कैसे लेगा? एलिमेंट्री कैनाल तो है ही नहीं, ये तो सोचा ही नहीं किसी ने, टेपवर्म है ये, कैस्टोडा है, कैसे भूल गए? ये तो खाना डाइजेस्टेड फूड लेगा, तो ये एब्जॉर्प्शन करेगा किसके द्वारा? इंटेग्यूमेंट द्वारा। ठीक है, क्लियर है? सी होगा इसका आंसर। इसलिए मैम ने वहां पे क्या नहीं किया, ऑल ऑफ अबव। तुम आ, मेरे को लग रहा था बहुत बच्चे इसका आंसर ऑल ऑफ अबव करेंगे, बहुत ये कंफ्यूजन होती है, लेकिन आपको बस एक बार ध्यान देना है, टेपवर्म है, कैस्टोडा है, इसके पास एलिमेंट्री कैनाल तो है ही नहीं, एलिमेंट्री कैनाल नहीं है तो माउथ से लेके क्या करेगा खाने को, है ना? तो ये किससे लेगा? आउटर सरफेस से लेगा, एब्जॉर्ब करेगा। क्लियर है? चलो next, locomotory organ in Taenia are called. Confusion, confusion नहीं, कॉन्सेप्ट तो क्लियर है लेकिन उस पर ध्यान नहीं देना है, है ना? बस क्वेश्चन देखा और फटाफट कर देना, ये इसको कहते हैं ओवर कॉन्फिडेंस, कंफ्यूजन नहीं होता। Banke Bihari, this is not confusion, this is over confidence. ठीक है, चलो नेक्स्ट बताओ, लोकोमोटरी ऑर्गन इन टीनिया क्या है? सीते है, पैरा पैरापोडिया है, फ्लैजेला है या नन ऑफ दीज है? अब इसका बता दो। निकिता गुप्ता ने आंसर किया D, okay very nice, D D, none of these, ये ठीक है, क्योंकि टीनिया क्या है? एंडोपैरासाइट है, एंडोपैरासाइट है, ठीक है। ये फ्री फ्री स्विमिंग तो है नहीं जो इसको लोकोमोशन के लिए चाहिए होगा, तो इसके पास कोई ऑर्गन ही नहीं होता, do not have locomotion locomotory organ, ठीक है। तो यह क्या होगा? नन ऑफ दीज। क्लियर है इतनी बात? चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है to which of the following phylum class Trematoda belongs to. Trematoda किससे बिलोंग करता है? Platyhelminthes, एरेथ्रोपोडा, मोलस्का, एनेलिडा। अभी तो यहाँ, यहाँ पे आ रहे हैं आंसर, पता है क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको एक ही फाइलम पढ़ाया Platyhelminthes, और आपके फटाफट माइंड में है, आप फटाफट बोल दोगे Platyhelminthes. लेकिन ऑल ऑफ सडन बहुत सारे मिक्स क्वेश्चन है, उसमें आपसे कोई क्लास पूछ लेगा ट्रिमेटोडा, फिर सोचेंगे ट्रिमेटोडा किस में था, एस्केलमिन्स में था, निमेटोडा में था, Platyhelminthes में था, एनालिडा में था, है ना, तब नहीं समझ में आएगा। यहाँ तो आंसर समझ में आ रहे हैं Platyhelminthes, ऐसा ही होता है ना। ट्रिमेटोडास को और क्या कहते हैं? फ्लूक्स। इसमें कौन कौन से फ्लूक्स होते हैं? Blood fluke, blood fluke, liver fluke, lung fluke, बताए हैं ना अभी। चलो next, the excretory organs of flatworms, flame cells, nephridia, Malpighian tubules या रीनेट ग्लैंड्स। होता है, यस मैम। <laughs> तो इसीलिए रिवीजन जरूरी होती है, इसीलिए क्या जरूरी होती है? रिवीजन जरूरी होती है। ओके बांके बिहारी, ओके बेटा, थैंक यू सो मच। आपको समझ आना चाहिए बस। मैम का एक ही मोटिव होता है कि जितना डिलीवर हो रहा है उतना आपको समझ आना चाहिए, ठीक है। चलो flame cells, yes flame cells is correct option. Flame cell किसका है? एक्सक्रीटरी ऑर्गन है फ्लैटवॉर्म्स का। इसको Platyhelminthes भी, ओ क्या कहते हैं, प्रोटोनेफ्रीडिया भी बोलते हैं और इसको सोलिनोसाइट्स भी बोलते हैं। फ्लैटवॉर्म्स आर ऑसिलोमेट, ये तो आंसर ही आ गया। Yes, member of Trematoda commonly called as, क्या बोलते हैं ट्रिमाटोडा के मेंबर्स को? ब्लड फ्लूक्स बोलते हैं, फ्लैटवॉर्म्स बोलते हैं, फ्लूक्स बोलते हैं या टेपवॉर्म्स बोलते हैं? Yes, polystome in frog and turtle में होता है। वेरी नाइस बेटा। कभी कभी क्वेश्चन मिक्स भी होने चाहिए। यस, हम इसके बाद जब एक बार पूरा रिवाइज कर लेंगे ना, मतलब ये वाला, तो हम मिक्स क्वेश्चन ही लेके आएंगे, ठीक है। फ्लूक्स कहते हैं, वेरी नाइस। क्या कहते हैं? फ्लूक्स कहते हैं। ये तो हो गया। Yes, next, tapeworm is placed in, ये भी हो गया। ये बताओ, the tube in a tube plant is not present in, ये बताओ, tube in a tube plant is not present in, tube in a tube plant, yes कौन बताएगा? Not present in tube in a tube plant, Taenia में होता है, फेरेटिना में होता है, लीच में होता है या एस्कैरिसिस में होता है?
टीनिया वाले कैसे हैं? ये असिलोमेट्स हैं, है ना। फेराटीना कैसा है? ये ट्रू सिलोमेट्स हैं, ट्रू सिलोमेट्स हैं। लीचेस कैसे हैं? ये होते हैं साइजोसिलोमेट, साइजो, साइजोसिलोमेट्स होते हैं। और ये क्या से होते हैं? सूडोसिलोमेट्स होते हैं। ट्यूब विद इन ट्यूब, एक ट्यूब के अंदर दूसरा ट्यूब प्लांट, मतलब development of full cavity, cavity का डेवलपमेंट इसके और इसके बीच में, किसमें नहीं होता? तो लीच में नहीं होता, ठीक, ओ सॉरी टी लीच कह रही हूँ, टीनिया में नहीं होता, क्योंकि टीनिया क्या है? असिलोमेट है। और ये क्या है? यहाँ ट्रू सिलोम प्रेजेंट होता है, यहाँ सीडोसिलोम, ये साइजोसिलोमेट, लेकिन यहाँ पे कोई सिलोमेट नहीं प्रेजेंट होता, ठीक है। कब तक आ जाएगा बेटा? देखो रिजल्ट तो आ ही जाएगा आपका within fifteen days, within fifteen days आपका इसका रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि उनको क्या करनी है, लिस्ट दे रखी है और क्या होगा, हायरिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। Now next, which one of the following groups belong to the category, कौन सी कैटेगरी? अच्छा Platyhelminthes होगा, ट्यूबलेरिया, ट्रिमेटोडा और कैस्टोडा, ठीक है। कितने क्वेश्चन है अभी? अब ये क्वेश्चन तीन ही क्वेश्चन थे लास्ट के, वो आपके होमवर्क में, ठीक है, एक बार पढ़ लेना। मैं आपको सबको PDF मिल रही है ना इसकी, ठीक है। अब हमारी क्लास का टाइम हो रहा है तो सबको PDF मिल रही है ना? चलो तो see you guys tomorrow, bye bye, take care. और एस्केलमेंट्स के साथ कल मिलते हैं, फिर से रिवाइज करेंगे, कुछ न्यू क्वेश्चंस लेके आएंगे आपके लिए, ठीक है। चलो तो see you guys tomorrow, bye bye, take care and have a nice day. Leech नहीं होगा, बहुत जगह लीच भी दे रखा है आंसर, लेकिन लीच नहीं होगा, उसका आंसर टीनिया होगा, क्योंकि वहां पे कोई भी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है।